प्रेस रखी है, कौन से मुद्दे हैं मुंब्रा शहर के अंदर और अभी तक क्या लाएंगे सामने?
अस्सलाम वालेकुम, जय महाराष्ट्र। मैं इरफान सैयद, कलवा मुंब्रा विधानसभा अध्यक्ष, महाराष्ट्र नवनिर्माण वाहतूक सेना। मैंने कल एक न्यूज़ देखा कि जिसमें मुंब्रा के समाज सेवक हैं और एक पार्टी के कार्यकर्ता भी हैं, हमारे मनसे पर उंगली उठा रहे हैं। किस मुद्दे पर उठा रहे हैं वो कि मुंब्रा में मुंब्रा में कल हमने न्यूज़ देखा है और आप लोगों को भी शायद मालूम है कि जो दरगाह का जो मामला चल रहा है उसकी सीढ़ियों पर कार्रवाई हुई है, तीस से पैंतीस सीढ़ी कुछ तोड़ी गई है।
कौन है वो लोग?
ये वन विभाग का मामला है। वन विभाग जो है, अविनाश दादा ने जो लेटर दिया है तो वन विभाग वो कार्रवाई कर रही है, वो करेगी,
वन विभाग का मामला है, वन विभाग समझेगा, तुम समझाइए, तुम क्या समझाने आए हो?
बरोबर है। लेकिन हमने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस लिया है वो वसीम सैयद के ऊपर लिया है कि वसीम सैयद साहब को आपके चैनल के माध्यम से हम जवाब देना चाहते हैं कि जो कह रहे हैं कि अविनाश दादा साहब जो हैं वो अन बहुत ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल कर रहे हैं जो मैं नहीं कह सकता। तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि देखो वसीम सैयद भाई, जो सस्ती शोहरत हमारे नेताजी को नाम ले करके आप जो हासिल करने आए हो, तो इतना उनको टाइम नहीं है आपको जवाब देने का। एक मनसे का कार्यकर्ता ही मुंब्रा का इरफान सैयद तुम्हारे जैसे चिंटू मिंटू के लिए भारी है। और सुन लीजिए वसीम सैयद साहब कि आप जिसको पप्पा बोलते हो ना, और जिसकी पार्टी में हो और आप जिससे पार्टी में आप पहले रह करके आए हो, जिसको आप पहले पप्पा मानते थे उनको छोड़ के आए, अब जिनको पप्पा मान रहे हो, तो वो तुम्हारे पप्पा से, आपके पप्पा से और आपसे मुंब्रा का तो कुछ विकास होता नहीं है, और आपके पप्पा के बोलने से भी कुछ पत्ता हिलता नहीं है। और हमारे जो पप्पा है ना, माननीय श्री राज साहब ठाकरे, हाँ मेरे पप्पा हैं, क्योंकि इनके जो पप्पा है ना, इनके पप्पा से कुछ होता नहीं है, तो इनके पप्पा से कुछ होता नहीं है।
आपके पप्पा है वो?
तो अभी हमारे पप्पा जो बोलते हैं ना, तो इनके पप्पा के पेट में गुड़गुड़ गुड़गुड़ होता है, तो ये अटबट बकते हैं भाई। तो ये जो सस्ती शोहरत जो पप्पा को लेकर हासिल करने आते हैं ना, तो इनके पप्पा वो पहले ये समाजवादी पार्टी में तो अबू हासिम भाई थे, और सबको मालूम है कि अबू हासिम भाई के कौन है पप्पा, वो भी मालूम है।
उनके पप्पा कौन है?
और मुंब्रा में अब एन ये छोड़ करके समाजवादी से अब आए हैं कांग्रेस में, तो अब इनके पप्पा कौन हो गए? और मुंब्रा में ये जिनको नईम खान साहब को पप्पा मानते हैं ना, तो उनको भी देख लें कि नईम खान साहब के जो बेटा हैं तो वो कहाँ हैं एनसीपी में। और ये जो एनसीपी, कांग्रेस, शिवसेना, इन ये जितनी पार्टी थी कुछ दिन पहले मुंब्रा के पत्रकार खूब अच्छे से जानते हैं, जनता भी जानती है कि ये कि कहाँ कौन से गठबंधन में थे। तो ये जो आज पंजे का कांग्रेस का पट्टा पहन करके और मनसे पर उंगली उठाने आए हैं, तो हम आपके चैनल से बताने आए हैं कि अपनी जुबान को अगर लगाम नहीं देंगे तो ये मनसे का कार्यकर्ता इनको जो है ना मारने का काम करेगा दौड़ा के। और ये जो है अपने औकात पे ही रहे, नहीं तो इनको मनसे के कार्यकर्ता इनको दौड़ा दौड़ा के मारेंगे, आपको हम बता रहे हैं। क्योंकि मुंब्रा में जिस तरीके से अविनाश दादा को गलत बात का इस्तेमाल किया गया है, उसका हम बहुत ज़्यादा विरोध करते हैं
अच्छा भी आपने मारने की बात कही थी दौड़ा दौड़ा के मारे गए किसको मारने की बात कर रहे हैं?
वसीम सैयद को। और वसीम सैयद को आपके चैनल से हम बता रहे हैं कि ज़्यादा अपने पप्पा के ऊपर उलझो मत, ज़्यादा कूदो मत, क्योंकि तुम्हारे पप्पा के अंदर इतनी सलाहियत नहीं है कि जो कुछ बोले और कुछ हो जाए। वो हमारे ही पप्पा के ऊपर ताकत है जो रात में दस बजे बोले और सुबह चिल्ला उखड़ गया। और अविनाश दादा ने लेटर दिए, कार्रवाई हो गई, समझे? तो तुम जो है जिस पार्टी में हो वो पार्टी की ताकत और तुम्हारी ताकत सबको मालूम है मुंब्रा वालों को। तो इससे बेहतर है कि अपने ज़ुबान को लगाम दें और जो वो कर रहे हैं ना वो करें।
सर ये वसीम सैयद पे बात होगी कि कुछ जनता के फायदे की बात करेगा।
नहीं, जनते
इरफान सैयद मुंब्रा शहर के अंदर इतने साल से राजनीति कर रहा है, जनता का क्या क्या फायदा किया वो जरा बताइए।
नहीं, जनता का क्या फ़ायदा करना है बताइए। ये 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 नहीं, ये सवाल नहीं, ये सवाल कुछ दिन पहले आप लोगों को माननीय सुन सुन सर, हाँ तो सर, सर, सर मेरी बात सुनिए ना।
जनता आपके साथ कैसे जुड़ेगी? जनता आपके साथ कैसे जुड़ेगी? सिर्फ आरोप पर प्रति आरोप लगाते हो, जनता का क्या फायदा करते हो?
इस इस ए,
इरफान भाई इरफान भाई आपने कहा कि वसीम सैयद ने अविनाश जाधव को बहुत कुछ कहा। क्या कहा आप खुल के बताएँगे तो लोगों को समझ में आएगा ना वो बात।
देखिए कैसा है कि जो अल्फाजों का इस्तेमाल करे हैं तो वो अल्फाज हम दोहरा नहीं सकते, बहरहाल चैनल पर है। तो हम उनको यही बोलने आए हैं कि थोड़ा सही रहो आप, नहीं तो फिर मनसे वाले सही कर देंगे अपने स्टाइल में। हम आप लोगों के चैनल से कहने आए हैं उनको। और ये हमारे नेताजी का नाम लेकर के सस्ती शोहरत हासिल जो करने आए हो तो ये बंद करो, क्योंकि तुम्हारे बस की बात नहीं है, समझे? वो सिर्फ मनसे में ही ताकत है कि जो हमारे माननीय श्री राज साहब ठाकरे जी बोलते हैं वो होता है। वो तुम्हारे पप्पा की और तुम्हारे लोगों की बस की बात नहीं है।